हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ये BRIDGE ENGINEERING का लेक्चर नंबर वन है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जान लेते हैं कि ब्रिज होता क्या है। ब्रिज एक ऐसा अरेंजमेंट है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो ऑब्स्टेकल्स को ओवरकम करने के लिए यूज़ होता है। ऑब्स्टेकल्स किस तरह की, कोई रिवर आ गई, कोई डिप्रेशन आ गया ग्राउंड में, कोई अलग अलग लेवल पे क्रॉसिंग है, वहाँ पे हम ब्रिज को यूज़ करते हैं। और किस पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं? रेलवेज़ में, रोडवेज़, फुटपाथ और इवन कैरेज ऑफ फ्लूइड्स के लिए। हमने इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में पढ़ा है कि कैरेज ऑफ फ्लूइड्स के लिए हम जनरली स्टील ब्रिज यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट हिस्ट्री के ब्रिज के रिलेटेड और थोड़े इंपॉर्टेंट ब्रिजेस का पढ़ लेते हैं। ऐसे तो काफ़ी पुरानी टेक्निक है ब्रिज, बट जो जिसका रिकॉर्ड है हमारे पास वो है ब्रिज रिवर नाइल के ऊपर, जो कि किंग ऑफ इजिप्ट ने 2650 बीसी में बनाया था, ठीक है। इसका हमारे पास रिकॉर्ड भी है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया करवान ब्रिज, जो कि ओल्डेस्ट ब्रिज है, जो अभी भी अपनी लोकेशन पे है, खड़ा है उस जगह है। ये पेडिस्ट्रियन स्टोन स्लैब ब्रिज था, ये एटलीस्ट 2800 ईयर्स ओल्ड है, जो कि रिवर मिलिस रिवर के ऊपर है टर्की में, ठीक है। अब हम इंडिया की बात करते हैं। इंडिया में जो पंबान ब्रिज था ये हमने रेलवे की हिस्ट्री में पढ़ा हुआ है। 1911 में ये इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी और 1914 में ये ओपन हो गया था। और ये फर्स्ट सी ब्रिज था इंडिया का, ठीक है। और ये लॉन्गेस्ट सी ब्रिज था कब? 2010 तक। 2010 के बाद एक न्यू ब्रिज इंट्रोड्यूस हुआ, ओपन हुआ कहाँ पे? बांद्रा वर्ली सी लिंक, ठीक है। ये मुंबई में बांद्रा वर्ली सी लिंक में, जो कि अभी सबसे लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है इंडिया का, ठीक है। जो पंबान ब्रिज था वो इस तरह का दिखता था, ठीक है। अच्छा, ये एक बेस्क्यूल ब्रिज है। बेस्क्यूल ब्रिज होता क्या है? इस तरह से दिखता है बेस्क्यूल ब्रिज। आगे हम टाइप्स ऑफ ब्रिजेस पढ़ेंगे जिसमें हम सारा क्लियर हो जाएगा कि बेस्क्यूल ब्रिज क्या होता है और भी क्या कौन कौन से टाइप के ब्रिजेस होते हैं, ठीक है। ये होता है इस तरह का बेस्क्यूल ब्रिज, ये इस तरह से ओपन हो जाता है, यहाँ से शिप पास हो जाएगी, जब शिप चली जाएगी उसके बाद फिर से ये रोडवेज में बेस्क्यूल ब्रिज है, ये रेलवेज का बेस्क्यूल ब्रिज है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया कोइलबार ब्रिज, इसको अब्दुल बरी ब्रिज भी कहते हैं। ये 1.44 किलोमीटर लॉन्ग है। इसकी क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है? इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये ओल्डेस्ट ऑपरेशनल रेलवे ब्रिज है, कि ये अभी भी यूज़ होता है और सबसे पुराना है, ठीक है। कब से ये यूज़ हो रहा है? 4 नवंबर 1862 से ये यूज़ हो रहा है, ये तब से ऑपरेशनल है, ठीक है। इसको 1982 में एक ऑस्कर अवार्ड विनिंग मूवी थी गांधी, उसमें भी ये दिखाया गया ब्रिज। ये है ब्रिज कहाँ पे? ये है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में, बिहार के, और कौन सी रिवर के ऊपर है? सोन रिवर के ऊपर है, ठीक है। अब हमको इतना पता है कि इंडिया का लॉन्गेस्ट टनल हाईवेज का कौन सा है? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, जिसको चेनैनी नार्सरी टनल भी कहते हैं। और इंडिया का लॉन्गेस्ट टनल रेलवेज का कौन सा है? बनिहाल टनल। हमको ये भी पता है कि रोहतांग टनल, जो कि इंडिया का हाईएस्ट अल्टीट्यूड, मतलब कि ten thousand feet above sea level से भी ऊपर लॉन्गेस्ट टनल कौन सा है? रोहतांग टनल। बट हमको ये नहीं पता है कि लॉन्गेस्ट ब्रिज इंडिया का कौन सा है। मुझे लगता है काफ़ी कम बच्चों को पता होगा कि लॉन्गेस्ट ब्रिज इंडिया का कौन सा है, भूपेन हजारिका सेतु, ठीक है। ये असम और अरुणाचल प्रदेश को कनेक्ट करता है। इसकी लेंथ है 9.50 किलोमीटर, ठीक है।
और ये लोहित रिवर के ऊपर बना हुआ है जो कि ब्रह्मपुत्रा रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। ये इस तरह का दिखता है भूपेन हजारिका सेतु। इसकी लेंथ कितनी है? 9.5 किलोमीटर, याद रखना है हमको ये, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम JKSSB je का एग्जाम दे रहे हैं तो हमको चिनाब ब्रिज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। ये हाईएस्ट रेलवे ब्रिज होगा, ठीक है, वर्ल्ड का। और इसकी हाइट क्या होगी, रिवर बेड से लेके जो फॉर्मेशन लेवल होगा ब्रिज का वो होगी 359 मीटर, ठीक है। ये हमको याद रखना है, ठीक है। ये रिवर कौन सी रिवर के ऊपर है? चिनाब रिवर के ऊपर है, ठीक है। नेक्स्ट IRC के कोड्स हैं जो हम ब्रिज डिज़ाइन में यूज़ करते हैं, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप वो वीडियो देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अब हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ BRIDGES. अब सबसे पहले फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ सुपर स्ट्रक्चर पे डिफाइन अगर हम करें तो एक हो गया फिक्स स्पैन, एक होते हैं मूवेबल स्पैन, ठीक है। फिक्स स्पैन BRIDGES वो होते हैं जो एक बार बना दिए, जहां बना दिए वो वहां पे ही रहेंगे जब तक वो फेल ना हो। मूवेबल होते हैं जिनका सुपर स्ट्रक्चर मूव कर सकता है, ठीक है। नाउ काफ़ी सारे मूवेबल स्पैन वाले BRIDGES होते हैं, ठीक है। हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आ गया बैस्क्यूल ब्रिज। हमने देखा था जो पंपान ब्रिज है वो एक बैस्क्यूल ब्रिज है। इसमें क्या होता है कि जो सुपर स्ट्रक्चर है ये वर्टिकल प्लेन में मूव करता है about a horizontal axis, vertical plane में करेगा अबाउट हॉरिजॉन्टल एक्सिस। इसमें ये जो एंगल बनाएगा जब ये लिफ्ट होगा ये हो जाएगा 70 डिग्री से 80 डिग्री के बीच में, ठीक है। इसमें क्या होता है, रैक एंड पिनियन अरेंजमेंट होता है और काउंटर वेट होते हैं जिसकी वजह से ये लिफ्ट होता है। और हमने देखा गया है कि जब डबल लीव्स वाले बैस्क्यूल ब्रिज है वो काफ़ी इकोनॉमिकल होते हैं, काफ़ी ईजिली उनको हम लिफ्ट कर सकते हैं as compare to single leaf bascule bridge. यहाँ पे एक ही पार्ट है, एक ही, अगर हम सिंगल करते एक और उसको ऐसे उठाते तो वो थोड़ा उसमें ज़्यादा काउंटर वेट लगता उसको उठाने के लिए। इनका ड्रॉबैक एक ही होता है कि जब काफ़ी हाई वेलोसिटी से विंड ब्लो कर रही हो तब इनमें काफ़ी इनमें हमको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है बैस्क्यूल BRIDGES में। नेक्स्ट आ गया लिफ्ट ब्रिज। जब हमारा स्पैन थोड़ा ज़्यादा हो जाता है तब हमको बैस्क्यूल ब्रिज थोड़े महंगे पड़ने लगते हैं, तब हम करते हैं यूज़ लिफ्ट ब्रिज का। इसमें क्या होता है कि इस तरह से ये ब्रिज है, जब यहाँ से शिप को गुजरना होगा तो ये इनको हम उठा सकते हैं ईजिली, ठीक है। सो ये लॉन्ग स्पैन में काफ़ी इकोनॉमिकल रहते हैं। और इंडिया का फर्स्ट लिफ्ट ब्रिज अभी बन रहा है और माना जा रहा है कि मार्च 2022 तक इसकी कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाएगी। और कहाँ बन रहा है ये? जो पंबान रेलवे ब्रिज हमने पढ़ा 1911 में जिसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी, उसके साथ में एक और ब्रिज बनाया जा रहा है न्यू पंबान रेलवे ब्रिज, और उसमें लिफ्ट ब्रिज की टेक्निक यूज़ की जा रही है, ठीक है। आप ये मत सोचना कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है। जो एक प्रीवियस ईयर एई में पूछा गया कि बैस्क्यूल BRIDGES क्या होते हैं, ट्रेवर्स ब्रिज क्या होते हैं, वो हम सब डिस्कस करेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट आ गया स्विंग ब्रिज। इसमें क्या होता है कि ब्रिज का जो सुपर स्ट्रक्चर है इस तरह से स्विंग करेगा और जब शिप ने गुजरना होगा उसको ये रास्ता दे देगा इस तरह से, ठीक है। और पूरे एशिया में एक ही स्विंग ब्रिज है जो है कोलकाता में, जिसको कहते हैं काइडरपोरे स्विंग ब्रिज, ठीक है। और नेक्स्ट आ गया ट्रांसपोर्टर ब्रिज, इसको हम फेरी ब्रिज भी कहते हैं, एरियल ट्रांसफ़र ब्रिज भी कहते हैं। इसमें क्या कि एक छोटा सा पार्ट होता है जिसमें हम लोड करते हैं व्हीकल्स को या फिर और भी जो सामान हो वो एक एंड से दूसरे एंड पहुँचा देते हैं। और नेक्स्ट आ गया ट्रैवर्सिंग ब्रिज, ये भी किसी स्टेट ए में आया हुआ है। हम जब कंपाइल कर रहे होंगे BRIDGE ENGINEERING को तब मैं एक एमसीक्यू प्रैक्टिस की वीडियो ले आऊँगा जिसमें मैं ये सब इंपॉर्टेंट एमसीक्यू ले आऊँगा BRIDGE ENGINEERING से, ठीक है। इसमें होता क्या कि bridge forward and then backward move करता है। फॉरवर्ड करेगा नॉर्मल कंडीशन में और बैकवर्ड कब करेगा, जब किसी शिप ने गुजरना होगा, ठीक है। और ये आजकल ऑब्सोलीट हो गया, मतलब कि ना के बराबर यूज़ होता है, और इसको वॉल्टबर्ग ब्रिज भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन आ गई कि ब्रिज के फ्लोर फॉर्मेशन लेवल और हाईएस्ट फ्लड डिस्चार्ज के बीच में जो रिलेशन है उसकी वजह से हम कितने टाइप में डिफाइन कर सकते हैं ब्रिज को। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है, इससे काफ़ी बार जेई और एई के एग्जाम में एमसीक्यू आए हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है फॉर्मेशन लेवल। फॉर्मेशन लेवल होता है ग्राउंड लेवल, जो अप्रोचेस होती हैं। अप्रोचेस क्या होती हैं, ये कंपोनेंट ऑफ ब्रिजेज जब हम पढ़ेंगे उसमें जो काफ़ी sub structure, super structure and adjoining structures approaches आते हैं एडजॉइनिंग स्ट्रक्चर्स में, वो हम आगे पढ़ेंगे। उसका जो ग्राउंड लेवल है उसको हम मानते हैं कि वो फॉर्मेशन लेवल होगा, ठीक है। और हाईएस्ट फ्लड लेवल जिसको जिसको हम एच एफ एल भी कहते हैं, ये होता है कि जो हाईएस्ट रिकॉर्ड की गई हो ना फ्लड, उसका कितना लेवल तक हो सकता है उस रिवर में, कितना मैक्सिमम हाईएस्ट लेवल हो सकता है फ्लड का उस रिवर में, ठीक है। क्लासिफिकेशन आ गई हमारे पास डेक ब्रिज। इसमें क्या होता है, जो हाईएस्ट फ्लड लेवल है, ठीक है, और जो फॉर्मेशन लेवल है, जो सुपर स्ट्रक्चर है वो इस इसके बीच में होगा। कहाँ पे होगा, एच एफ एल और फॉर्मेशन लेवल के बीच में होगा। यहाँ आप ऐसे भी कह सकते हो जो फ्लोरिंग है वो सुपर स्ट्रक्चर के ऊपर होगी, ठीक है। नेक्स्ट होगा जो एच एफ एल है, हाईएस्ट फ्लड लेवल और फॉर्मेशन लेवल है, इनके बीच में गैप काफ़ी कम है और सुपर स्ट्रक्चर इसके बीच में नहीं आ सकता है, तो हम पूरा का पूरा सुपर स्ट्रक्चर ही फॉर्मेशन लेवल के ऊपर रखेंगे। या ऐसा कह सकते हो, या आप ऐसा कह सकते हो कि जो फ्लोरिंग है, ब्रिज की फ्लोरिंग है, सुपर स्ट्रक्चर पूरा का पूरा उसके ऊपर है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया सेमी थ्रू ब्रिजेस। इसमें क्या होगा, जो फॉर्मेशन लेवल है और जो हाईएस्ट फ्लड लेवल है इनके बीच में गैप है, पर इतना नहीं है कि वो पूरा एकोमोडेट कर दे पूरा सुपर स्ट्रक्चर, इसलिए आधा सुपर स्ट्रक्चर का पार्ट हम इसके फॉर्मेशन लेवल के नीचे रखेंगे और आधा हम रखेंगे फॉर्मेशन लेवल के ऊपर। और यहाँ हम ऐसा कह सकते हैं जो फ्लोरिंग है वो बीच में होगी सुपर स्ट्रक्चर के, ठीक है। और इन तीनों में से सबसे इकोनॉमिकल पाया गया है डेक ब्रिज। डेक ब्रिज कौन सा है, जिसमें हाईएस्ट फ्लड लेवल और फॉर्मेशन लेवल के बीच में पूरा का पूरा सुपर स्ट्रक्चर होगा, ठीक है।
ये वाली तीन क्लासिफिकेशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, ठीक है। नेक्स्ट आ गई इंटरस्पैन रिलेशनशिप के बीच में, ठीक है। सिंपल ब्रिज है या फिर बीम ब्रिज है, उसमें क्या होगा, जो स्पैन है उसको दो ही सपोर्ट सिंपली सपोर्टेड होगा, ठीक है। जैसे जिस तरह का हम बीम पढ़ते हैं वैसे। कॉन्टिन्यूस में क्या हो जाएगा हमारा, काफ़ी सारी सपोर्ट्स होंगी, ठीक है, उसको बोल देंगे कॉन्टिन्यूस ब्रिज। और कैंटिलीवर ब्रिज होगा जिसमें हमारी कोई भी सपोर्ट नहीं होगी, ठीक है। और जो अभी हमने पहले पढ़े डेक ब्रिज, थ्रू ब्रिज और सेमी थ्रू ब्रिज, ये किसकी क्लास टाइप है, सिंपली सपोर्टेड की, ठीक। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है, अगर हम सुपर स्ट्रक्चर के टाइप की वजह से क्लासीफाई करें तो सबसे पहले हो जाएगा आर्च ब्रिज। इसमें इस तरह की आर्च प्रोवाइड की होगी जिसकी वजह से स्ट्रेसेस कम आएंगे और इस आर्च की हाइट मिनिमम मतलब वन थर्ड होनी चाहिए स्पैन की, और किसी भी केस में वन फिफ्थ से कम नहीं होनी चाहिए। जो पोर्शन है इसकी हाइट का ये वन थर्ड से कम नहीं होना चाहिए और किसी भी केस में वन फिफ्थ से कम तो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आर्च की काफ़ी क्लासिफिकेशन है, ठीक है, two hinge arch, three hinge arch और भी काफ़ी हैं, बट जो मेन है वो मैं लेके आया हूँ। सबसे पहली है फील्ड स्पेंड्रल आर्च। इसमें क्या है, ये जो ये पोर्शन है इसको इसकी फिलिंग की होगी, ठीक है, इस पोर्शन की फिलिंग की है। ओपन स्पेंड्रल आर्च में क्या होगा, ये पोर्शन में फिलिंग नहीं की होगी, ठीक है। नेक्स्ट है बैरल टाइप आर्च। इसमें क्या होगा, आर्च यहाँ से लेकर एंड तक, मतलब पूरा जो स्ट्रक्चर है इस पे आर्च होगी, यहाँ पे पूरे स्ट्रक्चर में आर्च होगी ये। और नेक्स्ट है रिब टाइप आर्च। इसमें दो बीम की तरह दे दिए होंगे जिनकी आर्च वाली शेप होगी और इसके ऊपर फिर ये कॉलम्स वगैरह होंगे जिसकी वजह से आर्च बनाई गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट आ गया bow string type. Bow string क्या होता है, तीर कमान। सो इसकी शेप किस तरह की होती है, तीर कमान की तरह, ठीक है। और इसमें और आर्च ब्रिज में एक ही डिफरेंस है, जो हॉरिजॉन्टल थ्रस्ट है इसमें टाइज रेजिस्ट करते हैं जिसकी वजह से जो रिएक्शन होगी स्पोर्ट्स में वो वर्टिकल होगी, पर जो आर्च है उसमें वो इंक्लाइंड होती है, ठीक है। इसमें लाइटर सेक्शंस रिक्वायर होती हैं बो स्ट्रिंग में और आर्च में लाइटर हैवियर सेक्शंस रिक्वायर होती हैं, ठीक है। जो बो स्ट्रिंग है इसको हम टाइड आर्च ब्रिज भी कहते हैं, ठीक है। अब बो स्ट्रिंग दो टाइप की हो जाएंगी, आरसीसी बो स्ट्रिंग और स्टील बो स्ट्रिंग। जो आरसीसी बो स्ट्रिंग होंगी उनका इकोनॉमिकल स्पैन होगा 30 टू 45 मीटर और जो स्टील बो स्ट्रिंग है इनका हो जाएगा 120 से 240 मीटर स्पैन इकोनॉमिकल, ठीक है। नेक्स्ट आ गई सस्पेंशन ब्रिजेस। इसमें क्या होता है कि एक केबल दो एंड्स के बीच में रखी जाती है, ठीक है, दो टॉवर्स के बीच में, और उसके साथ वर्टिकल मेंबर जिनको हम सस्पेंडर्स कहते हैं, ये सस्पेंडर्स लगाए जाते हैं जो कि ट्रांसफ़र करते हैं फ्लोरिंग से वेट को हमारी केबल में, ठीक है। और इस पूरे स्ट्रक्चर में जो ये केबल है और जो सस्पेंडर्स हैं इनमें आती है टेंशन और जो टॉवर्स होते हैं इनमें आती है कंप्रेशन, ठीक है।
अब एक और होता है केबल स्टेड ब्रिजेस। इसमें क्या होता है, जो टावर होता है उसके साथ डायरेक्टली केबल से हमें फ्लोरिंग को सपोर्ट की होती है, इसमें कोई भी सस्पेंडर्स यूज़ नहीं होते हैं। केबल स्टेड और सस्पेंशन ब्रिजेस में एक ही डिफरेंस है, सस्पेंशन ब्रिजेस में हम सस्पेंडर्स यूज़ करते हैं और केबल स्टेड में सस्पेंडर यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। सस्पेंशन ब्रिजेस दो टाइप के होते हैं, एक अनस्टिफंड सस्पेंशन ब्रिज, एक स्टिफंड सस्पेंशन ब्रिज। अनस्टिफंड होते हैं लाइट ट्रैफिक या फिर फुट ब्रिज के लिए, और हैवी ट्रैफिक हो तो हम स्टिफंड ब्रिज यूज़ करते हैं। ऐसे हर ब्रिज की काफ़ी टाइप की क्लासिफिकेशन है, मैं बस मेन मेन क्लासिफिकेशन लेके आया हूँ और थोड़ा सा ओवरव्यू जो JKSSB je या और जे ई के एग्जाम के लिए इनफ हो, ठीक है। इसलिए थोड़े इकोनॉमिकल स्पैन्स दिए हैं ब्रिजेस के। इसमें हमने याद रखना है कि जो स्लैब ब्रिज होता है वो अप टू नाइन मीटर तक यूज़ कर सकते हैं, इकोनॉमिकल स्पैन उसका नाइन मीटर। और सस्पेंशन ब्रिज हम यूज़ करते हैं जब हमें काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना हो, अप टू फोर्टीन हंड्रेड मीटर तक, ठीक है। 500 मीटर स्पैन से जब ज़्यादा हो तो ही हम सस्पेंशन ब्रिज करते हैं, क्योंकि उससे कम करेंगे तो इकोनॉमिकल नहीं होगा। 500 मीटर से ज़्यादा स्पैन होना चाहिए और 1400 मीटर तक हम कवर कर सकते हैं सस्पेंशन ब्रिज से, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम अगर मटेरियल जो यूज़ हो रहा है उसकी बेसिस पे क्लासीफाई करें तो फर्स्ट होगा टिम्बर ब्रिज। इसका यूजफुल लाइफ स्पैन होता है टेन से फिफ्टीन ईयर्स। इसको आईआरसी क्लास बी में क्लासीफाई करते हैं। काफ़ी सारी क्लासेस हैं आईआरसी की, वो हम आगे डिस्कस करते हैं। आईआरसी क्लास बी रिप्रेजेंट करता है टेम्प्रेरी ब्रिजेस, ठीक है, और ये रेलवेज में यूज़ नहीं होते हैं टिम्बर वाले, ठीक है। मैसनरी ब्रिज, ठीक है, ये मॉडरेट रोड स्पैन और स्मॉल रेलवे ब्रिजेस में यूज़ होते हैं। आरसीसी ब्रिजेस रेलवे और roadways up to ten metre span तक यूज़ होते हैं। और प्री स्ट्रेस कॉन्क्रीट ब्रिजेस अगर रोडवे है तो लॉन्ग स्पैन और रेलवेज है तो 24 मीटर स्पैन तक हम यूज़ कर सकते हैं प्री स्ट्रेस वाले को, ठीक है। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है स्पैन के बेसिस पे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे भी काफ़ी सारे एमसीक्यू आते हैं ए जे एग्जाम में, ठीक है। सो अगर सिक्स मीटर से कम का स्पैन है तो वो हो जाएगा कलवर्ट। अगर माइनर ब्रिज है उसकी स्पैन की लेंथ होगी सिक्स मीटर से लेके थर्टी मीटर तक, और अगर मेजर ब्रिज है उसकी स्पैन होगा थर्टी मीटर से वन ट्वेंटी मीटर तक, और लॉन्ग स्पैन ब्रिज है तो वो हो जाएगा वन ट्वेंटी मीटर से ज़्यादा का स्पैन, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी जो भी मैं जिन चीज़ को बोल रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट है वो आपने याद रखनी ही रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट आईआरसी लोडिंग के बेसिस पे हम क्लासीफाई करें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे भी एग्जाम में एमसीक्यू आते हैं, वो हम सब डिस्कस करेंगे जब हम एमसीक्यू वाली वीडियो करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आती है आईआरसी एए लोडिंग। इसमें हम हैवी मिलिट्री व्हीकल्स को कंसीडर करते हैं और ये यूजुअल प्रैक्टिस है कि जो नेशनल हाईवे हैं और स्टेट हाईवे हैं इनको हम क्लास ए ए लोडिंग पे डिज़ाइन करें। और एक और क्या डिज़ायरेबल रहता है हमारे लिए कि जो भी ब्रिज है उसको हम डिज़ाइन करें क्लास ए ए लोडिंग के लिए और चेक करें उसको हम क्लास ए लोडिंग के लिए, क्योंकि कभी-कभी क्लास ए लोडिंग एक्सीड कर जाती है क्लास ए ए लोडिंग को, ठीक है। अब दो टाइप के व्हीकल हम कंसीडर करते हैं क्लास ए ए लोडिंग में, ट्रैक्ड व्हीकल और vehicle. Class A A loading में हम ट्रैक्ड व्हीकल को कंसीडर करते हैं। इसमें माना जाता है कि ये 700 किलो न्यूटन या फिर 70 टन का लोड ट्रांसफ़र करते हैं ब्रिज में।
और 0.85 मीटर इसका एक साइड और 0.85 मीटर या फिर 85 सेंटीमीटर दूसरी साइड से लोड ट्रांसफ़र करते हैं 35 35 टन का, ठीक है। ओवरऑल इसकी विड्थ मानी जाती है 2.9 मीटर, ठीक है, इस व्हीकल की, और इसकी लेंथ मानी जाती है 7.2 मीटर ओवरऑल, और जो पोर्शन हमारा ब्रिज के कॉन्टैक्ट में होता है वो होता है हमारा 3.6 मीटर, ठीक है। अब हमें दो पॉइंट याद रखने हैं, जो ट्रैक्ड व्हीकल है वो 700 टन, सॉरी 700 किलो न्यूटन या फिर 70 टन, और व्हील्ड व्हीकल हमारा अगर डबल एक्सल है उसमें तो वो 40 टन या फिर 400 किलो न्यूटन ट्रांसफ़र करेगा। ये दो पॉइंट हमको याद रखने हैं, ठीक है। सिंगल अगर एक्सल है तो 20 टन करेगा, बट क्वेश्चन पूछा गया है एक ए के एग्जाम में, वो पूछा गया था ट्रैक्ड व्हीकल का, जिसका आंसर था 700 किलो न्यूटन, ठीक है। तो अभी हमको दो ही पॉइंट याद रखने हैं, ट्रैक्ड व्हीकल 700 किलो न्यूटन और व्हीकल्ड व्हील्ड व्हीकल वो करता है 400 किलो न्यूटन, ठीक है। और जो हमने क्लियरेंस पढ़ी थी यहाँ पे सी, ठीक है, इसमें क्या किया, अगर हमारी 3.8 मीटर या उससे अबव का कैरेज वे है विड्थ, ठीक है, विड्थ कैरेज वे की 3.8 मीटर या उससे ज़्यादा है और सिंगल लेन ब्रिज है तो क्लियरेंस होगी 30 सेंटीमीटर, ठीक है। और अगर लेस देन 5.5 मीटर है और मल्टी लेन्स हैं तो 60 सेंटीमीटर, और अगर 5.5 मीटर से ज़्यादा है, ठीक है, और मल्टीपल लेन है तो 120 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है 120 एम सेंटीमीटर या फिर 1200 M M for two lane bridge of 7.5 metre span, ठीक है। ये क्लास ए ए लोडिंग का टेबल है। अब जो टेल टू नोज की स्पेसिंग है दो व्हीकल्स के बीच में वो होगी 90 मीटर क्लास ए ए लोडिंग में, ठीक है, 90 मीटर, और जो क्लियरेंस होगी वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, ठीक है। नेक्स्ट आ गया IRC class A loading. इसमें क्या होता है, जो कमर्शियल व्हीकल्स होते हैं इसको कंसीडर करते हैं और हैवीएस्ट टाइप जो मैक्सिमम स्ट्रेस क्रिएट करेंगे ब्रिज में उनको कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो जो भी मेन ब्रिजेस होंगे, ठीक है, उनको हम नेशनल हाईवे स्टेट हाईवे के ब्रिजेस वो कंसीडर हम डिज़ाइन करेंगे क्लास ए लोडिंग पे, चेक करेंगे क्लास ए में। पर कुछ ब्रिजेस होंगे जहाँ पे मिलिट्री प्रेजेंस इतनी नहीं होगी, बीस सिटी में होंगे, वहाँ पे हम क्लास ए लोडिंग से डिज़ाइन करेंगे उसको, ठीक है। नेक्स्ट हम मानेंगे जो फुटवे है उस पर लाइव लोड आएगा फोर किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का, जहाँ पेडिस्ट्रियन और एनिमल की क्रॉसिंग होगी, और क्राउडेड टाउन्स या फिर पिलग्रिमेज सेंटर में हम मानेंगे five kilo newton per metre square का लाइव लोड आएगा। नेक्स्ट आ गया क्लास बी लोडिंग। इसमें होता है ये टेम्प्रेरी ब्रिजेस के लिए होता है, जैसे टिम्बर ब्रिज, ठीक है, वो हो गए क्लास बी लोडिंग के लिए, ठीक है। और क्लास सेवेंटी आर हो जाएंगे हमारे। नेक्स्ट आ गया क्लास सेवेंटी आर लोडिंग, ठीक है। इसमें क्या होगा, जो न्यू न्यू श्रेणी के व्हीकल्स ऐड हो रहे हैं मिलिट्री में, ठीक है, उसकी वजह से कुछ रिवीजन की है, कुछ मॉडिफिकेशंस की हैं, इसलिए जो क्लास ए लोडिंग है उसकी जगह पे हम कहीं कहीं पे क्लास सेवेंटी आर को यूज़ करते हैं। आर का मतलब होता है रिवाइज्ड, ठीक है। इसमें क्या है कि जो ट्रैक्ड व्हीकल है वो similar to IRC class A specification है, सिर्फ चेंजेस क्या हैं। ग्राउंड क्लियरेंस उसमें हो जाएगी seven four point five seven metre, vehicle की लेंथ हो जाएगी सेवन पॉइंट नाइन टू मीटर, पहले जो पड़ा था उसमें कितनी सेवन पॉइंट टू मीटर, ठीक है, इसमें हो जाएगी seven point nine two. Minimum spacing इसमें दो व्हीकल्स के बीच हो जाएगी थर्टी मीटर, लास्ट में कितनी थी नाइन्टी मीटर, ठीक है। और वही व्हील्ड व्हीकल में क्या हो जाएगा कि ये five fifteen point two two metre long होंगे और ये कंटेन कर सकते हैं seven axle load with total hundred tons तक का, ठीक है। पीछे में कितना था, डबल एक्सल में फोर्टी टन्स माना गया था, ठीक है। सो इसमें जो व्हील्ड व्हीकल हैं वो काफ़ी ज़्यादा लोड भी मतलब ब्रिज पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो न्यू न्यू क्लास के व्हीकल्स ऐड हुए हैं मिलिट्री में, ठीक है। सो अगर क्वेश्चन आता है कि हमारी अगर क्लास ए लोडिंग है तो व्हील्ड व्हीकल कितना लोड ट्रांसफ़र करेंगे, तो फोर्टी टन हो जाएगा, और अगर सेवेंटी are की है तो वहाँ पे हंड्रेड टन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अलाइनमेंट के बेसिस पे दो टाइप के ब्रिज होंगे, स्ट्रेट ब्रिज, ठीक है, और स्क्यू ब्रिज। स्ट्रेट ब्रिज का तो हमको पता है। स्क्यू ब्रिज क्या होंगे, जिसमें 90 डिग्री पे क्रॉसिंग नहीं हो रही है, ठीक है। Skew angle is defined as the angle between the line normal to the center line of the bridge and the center line of the support abutment या फिर पेयर, ठीक है। ये है जो सेंटर लाइन है उसके नॉर्मल एक लाइन करेंगे और जो सेंटर लाइन पेयर या फिर अबटमेंट की होगी उसके बीच में जो एंगल होगा इसको बोलेंगे स्क्यू एंगल, ठीक है, स्क्यू एंगल, ठीक है। और जब ब्रिज में स्क्यू एंगल 15 डिग्री से ज़्यादा होगा तो उसको डिज़ाइन, उसका इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। इसकी वैल्यू ज़ीरो से 60 डिग्री तक वेरी करती है, ठीक है। नेक्स्ट है जो एरिया जिसके थ्रू वाटर पास होगा, ठीक है, उसको कहेंगे natural waterway of a bridge. और इंपॉर्टेंट ब्रिजेस या फिर बिग ब्रिजेस में इतना वाटरवे होना चाहिए कि जो मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज है वो उसको अपने थ्रू पास करवा सकें। वाटरवे अगर हम मीटर स्क्वायर में बताएं तो वो क्या हो जाएगा, मैक्सिमम फ्लड डिस्चार्ज जिसका यूनिट होगा मीटर क्यूब पर सेकंड, और परमिसिबल वेलोसिटी जिसका होगा मीटर पर सेकंड, इनको इक्वेट करेंगे तो मीटर स्क्वायर में आंसर आ जाएगा, ठीक है। और लीनियर वाटरवे क्या होता है, ये होगा जो हाईएस्ट फ्लड लेवल होगा उसका जो एक्सट्रीम एंड में जो डिस्टेंस होगा यहाँ से लेकर यहाँ तक का, इसको बोलेंगे लीनियर वाटरवे। अगर लीनियर वाटरवे का हमको फॉर्मूला बताना है तो वो हो जाएगा waterway divided by average depth of water at bridge side, ठीक है। सो यही यहाँ पे लीनियर वाटरवे की डेफिनेशन दी है। अब जो इंडियन रेलवे है उसने क्लासीफाई किया ब्रिजेस को according to waterway. Major bridge होगा जिसका टोटल वाटरवे 18 मीटर से ज़्यादा होगा, ये JKSSB के एग्जाम में आया हुआ है लास्ट ईयर, ठीक है। और क्लियर वाटरवे मतलब कि जो टोटल वाटरवे है उससे जो सपोर्ट्स का जो थिकनेस है, ठीक है, जो विड्थ है वो निकाल देंगे, जो पीछे क्लियर वाटरवे होगा वो 12 मीटर से ज़्यादा होना चाहिए मेजर ब्रिज का। माइनर में total waterway less than 18 metre होना चाहिए या फिर clear waterway less than 12 metre होना चाहिए। और इंपॉर्टेंट ब्रिज में क्या होगा, जो टोटल वाटरवे 18 मीटर से ज़्यादा होगा या फिर टोटल एरिया 110 मीटर स्क्वायर से ज़्यादा होगा वाटरवे का, ठीक है, जिससे वाटर ने पास होना है, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम कंपोनेंट ऑफ ब्रिजेस को डिस्कस करेंगे और भी जो इंपॉर्टेंट होगा BRIDGE ENGINEERING से वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching this lecture and please like, share and subscribe.